सो हेलो एवरीवन कैसे हो आप सभी लोग? स्वागत है आपका अपने इस चैनल में आरजे कोचिंग क्लासेस। सो आज हम एक स्टोरी देखेंगे जिसका नाम है the devoted friend. इसको लिखा है Oscar Wilde के राइटर है वो। सो, इसमें ना एक तीन कैरेक्टर है। इसका फर्स्ट है वाटर राइट, दूसरा लिनेट और तीसरा डक। इसमें ना मतलब आपको तो पता होगा डिवोटेड मतलब क्या होता है। चलो नहीं पता है तो मैं ही बता देती हूँ। डिवोटेड मतलब लगन, भक्ति होता है ना, मतलब हर जिस चीज़ में लगे तो लगे ही रह जाओ। मतलब आ, इसमें फ्रेंड बोला तो मतलब डिवोटेड अपने फ्रेंड्स के टुवर्ड्स आपकी क्या ड्यूटी है, लॉयल रहना, केयरिंग रहना, इसे कहते हैं डिवोटेड। इस चैप्टर में कहा गया ऐसा। तो एक चलो स्टार्ट करते हैं हमारा स्टोरी। तो एक दिन वाटर राइड अपने होल से बाहर आता है, जो उसका बिल होता है ना वो उधर से बाहर आता है, तभी लिनेट मिलता है। तो लिनेट लिनेट पूछता है वाटर राइड से, वाटर राइड तुम मुझे बताओ अगर मतलब आपका devoted friend के, आपके फ्रेंड के प्रति आपका क्या ड्यूटी है, क्या आइडिया है। तो वाटर राइड क्या कहता है, आ, मेरे मतलब मेरे एक तरफा एक तरफा दोस्ती नहीं होनी चाहिए, आ, मतलब आ, मेरे प्रति उसका बहुत लॉयल्टी हो, मतलब बहुत केयरिंग करता हो ऐसा। तभी लिनेट क्या बोलता है, आ, तुम उसको बदले में रिटर्न में क्या दोगे। तो फिर वाटर रेड क्या बोलता है, I don't understand, मुझे कुछ समझ में नहीं आया तुम क्या कह रहे हो। तो लिनेट है ना इसमें स्टोरी सुनाता है ना, तो चलिए स्टार्ट करते हैं, स्टोरी उसका सुनता है। तो लिनेट बोलता है इसमें टू पर्सन रहता है, एक हंस और एक मिलर, जो कि हंस है ना प्लीजेंट होता है, मतलब फार्मल फार्मर जो कि फ्रूट्स उगाते हैं गार्डन में, फ्लावर्स उगाते हैं, उसे वो हंस करता है काम। और मिलर वो बहुत अमीर आदमी रहता है, रिच ट्रेडमैन, उसके पास सिक्स काउस रहते हैं, व्हील वॉरो रहते हैं, सब रहते हैं, वो बहुत अमीर रहता है। तो इसमें जो मिलर रहता है ना वो मतलब बहुत सेल्फिश होता है। वो है ना मतलब हंस हंस के पास तभी आएगा जब उसको कुछ काम होगा। जैसे कि समर के सीज़न में आता था, हंस के पास विजिट करता था फ्लावर्स लेने, फ्लावर्स बास्केट लेके आता था और हंस से फ्लावर लेके, बल्कि में जो बच जाता था ना वो फ्लावर बेच देता था। तो और जब भी विंटर का टाइम होता था तो मिलर हंस के घर पे आता ही नहीं था, मतलब पूछने भी नहीं आता था तो कैसा दोस्त, कैसे क्या कर रहे हो, ऐसा मतलब कुछ समझ उसके पास जाता ही नहीं था, ऐसा समझ लो सेल्फिशनेस, एक तरफा दोस्ती। तो आ, तो फिर आ, जब विंटर आया तब आ, हंस है वो बहुत सफ़र कर रहा होता है कोल्ड और हंगर से, मतलब बहुत भूखा रहता है और ठंडी भी रहती है और उसको कुछ खाने को कुछ रहता नहीं है क्योंकि उसके गार्डन में फ्रूट्स ना ही उगते थे ना ही फ्लावर्स उगते थे, तो ठंडी के टाइम तो उगते हैं नहीं। तो और मिलर अपने घर में अपनी फैमिली के साथ बैठा रहता है, एंजॉय कर रहा होता है। तभी सडनली एक दिन आ, मिलर के सन ने पूछा उसके बेटे ने, जो आप हंस के पास क्यों नहीं जाते पूछने जो कैसा है, तभी हंस मिलर बोलता है, तुम अभी छोटे, तुम ये सब कुछ नहीं समझते, तुम इंटरफेयर मत करो, मैं अगर उसके पास जाऊँगा तो वो मेरे से पैसे मांगने लग जाएगा, वगैरह वगैरह करने लग जाएगा। वो अपनी वाइफ को भी ऐसा बोल के चुप करा देता है। तो विंटर बीतता गया और विंटर में हंस ने अपनी व्हील वॉरो बेच दी थी, फिर से अपनी सिल्वर बटन्स बेच दी थी, तब से अपनी बिग पाई भी भेज दी, बेच दी थी, अपना कोट भी बेच दिया था उसने। उसको पास कुछ खाने का था ही नहीं इस विंटर में इसलिए। और तभी सडनली जब विंटर ख़त्म हो जाता है, जब समर का सीज़न आता है, तभी मिलर जाता है हंस के पास और बास्केट लेके और फ्लावर्स लेने जाता है। तो वो फ्लावर्स ले लेता है, फिर मार्केट में बेच देता है। तब हंस बोलता है thank you for मतलब अच्छा है तुम आ गए ऐसा। फिर अपना विंटर में जो उसने किया है वो हंस को बता, मिलर को बताता है जो मैंने ये सब बेच दिए है, व्हील वॉरो भी अपना बेच दिया है। तभी मिलर बोलता है मेरे पास है एक व्हील वॉरो लेकिन वो गुड कंडीशन में नहीं है, तो मैं तुम्हें दे सकता हूँ। तभी हंस बहुत खुश हो जाता है अंदर से। तभी हंस मिलर बोलता है लेकिन तुम्हें मेरे कुछ काम करने पड़ेंगे। तो फिर हंस बोलता है हाँ बोलो। तो फिर हंस मिलर बोलता है तुम्हें मेरा छत हो ना लुफ लुफ ठीक करना पड़ेगा, मतलब टेरेस था ना उसे ठीक करना पड़ेगा, थोड़ा सा वो ख़राब हो गया लकड़ियाँ से, और तुम मेरे पास आटे की जो बोरी है सैक ऑफ फ्लोर, उसे तुम्हें मार्केट में जाके बेचना पड़ेगा। तभी हंस बोलता है ठीक है। तभी तो फिर हंस चला जाता है लकड़ियाँ अपनी उठा के वो मिलर के घर पे उसका काम लुफ ठीक करने। तभी वो दिन भर काम करता था, फिर से वो फ्ला फ्लोर भी लेके जाता है मार्केट में बेच देता है। फिर ऐसे बहुत काम करता है, जैसे ही मतलब हंस बहुत काम करता है, पूरे दिन भर काम करता है, रात भर भी काम करता है। जैसे ही थोड़ा सा हंस बैठता था तो मिलर बोलता था क्या कर रहे हो, काम करो, बहुत सारा काम है, ऐसे कितने तुम आलसी ऐसे वगैरह वगैरह बोल के वो हंस से कराता, दिन भर कराता रहा, रात भर कराता रहा काम। जब हो गया तब तब रात हो गई, तब हंस सोने चला गया, तब मिलर भी चला गया अपने घर। तब एक दिन ऐसा आया रात को जो मिलर के बेटे को बहुत बुखार आ गया, इलनेस हो गया था, बहुत बुखार। तो मिलर आता है हंस के पास लालटेन लेके, बोलता है जो हंस मेरा बेटा बहुत बीमार है, तो फिर तुम डॉक्टर को बुला के लेके आओ। और उस टाइम वो उस रात को बहुत तूफ़ानी हवा चल रही थी, ऐसा वगैरह वगैरह, मतलब बहुत तूफ़ान उठ गया था, बहुत अंधेरी रात थी, कुछ दिख भी नहीं रहा था। तभी हंस बोलता है ठीक है, लेकिन मुझे इस रात को कुछ दिखेगा नहीं, बहुत तूफ़ानी हवा चल रही है। तभी बोलता है जो तुम मुझे लालटेन दे दो, मैं लालटेन लेके जाता हूँ, डॉक्टर को बुला के लेके आता हूँ। तभी हंस बोल मिलर बोलता है जो ये नया लाइट लालटेन है, मैंने ही अभी तक यूज़ किया, अगर खो गया तो फिर क्या करोगे, ऐसा बहुत महंगा है। तभी हंस बोलता है ठीक है कोई नहीं। तो वो अंधेरे में वैसे चला जाता है डॉक्टर के पास बुलाने, और डॉक्टर डॉक्टर के घर पे पहुँच जाता है वो। डॉक्टर को बोलता है, डॉक्टर मेरा फ्रेंड का बेटा बीमार है तो आप चलिए। तो फिर डॉक्टर अपने हॉर्स पर बैठ के चला जाता है और हंस उसके हॉर्स के पीछे पीछे चलता जाता है। और अंधेरा था तो उसको कुछ दिखाई भी नहीं देता, डॉक्टर तो चला जाता है। और हंस बीच में एक पॉन्ड होता है ना ना पॉन्ड में वो क्या बोलते हैं तालाब जैसा होता है ना, उसमें गिर जाता है वो हंस तो उसकी डेथ हो जाती है। तब मिलर को पता चलता है तब मिलर बहुत अफसोस करता है जो कितना अच्छा दोस्त था मेरा, कैसे मर गया मतलब बहुत दिखाता है जिसको बहुत अफसोस होता है जो और मतलब कुछ वो कर भी नहीं पाया मतलब बहुत उसको लास्ट में बहुत अफसोस होता है। लेकिन हंस को विलवॉरो नहीं मिलता है। सो, कैसी लगी आपकी स्टोरी ज़रूर मुझे बताइएगा। अभी मिलते हैं हम अपनी नेक्स्ट स्टोरी के साथ। So keep watching and thank you bye.